नमस्कार में तुन जन शर्मा और आप देख रहे हैं यूव इंडियान यूज होली से पहले आम आदमी पर महंगाई की मार पड़ी है तेल कंपनियों ने कमर्शिल और घरेलू सिलेंजरों के दाम बढ़ा दिये है बुद्वार से गैस की नई दरेल लागू हो गई है गरेलू और कमर्शल दोनों की कीमतों में बढ़हत्री की गई अच्छे दिनों वाली मोधिस सरकार के कारेकाल में पट्रोल डीजल के साथ साथ गैस सलेंजर के भी अच्छे दिन चल रहे है इसके कीमतों में भारी बड़ा होत्री हुई है घरेलू गैस जहां 50 रुपे महंगी की गई है वहीं कमर्शल सिलेंडर 350 रुपे तक महंगे हो गई है महंगाई से राहत की आस लगाए बैठी याम जंद को भड़ा जंद का लगा है घरेलू रसोई गैस सिलेंडर सीधे 50 रुपे महंगा हुआ है गैस कमपनियों ने होली से पहले घरेलू और कमर्शल एलपीजी सिलेंडर दोनों के दाम बढ़ा दिये है 19 किलो वाले कमर्शल एलपीजी सिलेंडर की कीमतों में जहां 350 रुपे की बढ़ातरी हुई वही 14 किलो के घरेलू गैस सिलेंडर में सीधे 50 रुपे महंगे किये गए है गैस कमपनियां हर महीने की पहली और 16 तारीक को गैस की कीमत एपजेट करती है पिछले महीने गैस के दाम में कोई बदलावर नहीं किया गया था लेकिन इस बार मार्च की शुरुवात में ही कमपनियों ने महेंगाई का बम पोड़ दिया है पिछले काफी वक्त से जनता महेंगाई की मार से तरस्त है पट्रोल डीजल के दाम पहले से ही आसमान पर है और मोधी सरकार के कारिकाल में LPG सिलेंजर में लगतार महेंगा होता जा रहा है आम आदमी को उमीद थी कि बजट में उसे महेंगाई से मुक्ती दिलाने के कुछ प्रापदार हो सकती है लेकिन ऐसा नहीं हुआ उल्टा गैस कंपनियों ने LPG सिलेंजर के दाम पढ़ा कर उसके जखमों पर नमक छिड़कने का काम किया है इस बढ़ोत्री के साथ पूरे देश में सिलेंजर भेंगा हो गया है अब तक दिल्ली में 14.2 किलो का घरेलू गया सिलेंजर एक हजार तिरेपन रुपए में मिरता था जो अब ग्यारा सो तीन रुपए का हो गया है 19 किलो वाली कमर्शल LPG सिलेंजर की कीमतों में साड़े 300 रुपए की बढ़ोत्री हुई है इसके साथ ही दिल्ली में 19 किलो के कमर्शल सिलेंजर की कीमते 2,119 रुपए हो गई है नई तरे आज यानी एक मार्च से लागू हो जाएंगी आपको पता दें कमर्शल LPG सिलेंजर मेंगा होने से चाय से लेकर समोसे तक सब की कीमते बढ़ जाएंगी छोटी चाय की दुकान से लेकर बढ़े होचलो तक में 19 किलो वाली कमर्शल इस्तमाल होता है जब भी इसके दाम बढ़ते हैं बाहर खाने पीने की चीज़े भी महंगी हो जाती है और एक बार जो दाम बढ़ गए वो वापस नीचे नहीं आते कमर्शल सिलेंडर के दाम बीते कुछ समय से कई बारू पनीचे हुए दाम में कमी से क्या चाय समोसा सस्ता हुआ निश्चित तोर पर नहीं जिसका मतलब है कि 1 मार्च 2014 को दिल्ली में घरेलू गया सिलेंडर 410 रुपे का था इसके बाद से अच्छे दिन वाली मोधी सरकार में इसके अच्छे दिन शुरू हो गए 6 अक्टूबर 2021 को 15 रुपे की बढ़ होतरी के साथ घरेलू LPG सिलेंडर 899 में रुपे पर पहुच गया उसी के बाद 22 मार्च 2022 में कीमतों में सीधे 50 रुपे का इजाफा हुआ और ये चड़कर 949 रुपे हो गई 7 माई 2022 को फिर 50 रुपे बढ़ाए गई इसी के साथ सिलेंडर की कीमते 999 में रुपे हो गई 19 माई 2022 को गैस कमपनियों ने 3 रुपे बढ़ा कर डुमेस्टिक सिलेंडर की दाम को 1000 के पार पहुचा ही दिया इसके बाद 6 जुलाई 2022 को 50 रुपे की फिर बढ़ादी के साथ कीमते 1053 पहुच गई है अब यह 1103 रुपे हो गई है कॉंग्रेस के नित्रत्व वाली UPA सरकार में LPG गैस सिलेंडर पर सबसीडी दी जाती थी जिसे मोधी सरकार ने बंद कर दिया 2014 में केंदर में सत्ता परिवर्तन हुआ और अच्छे दिनों के फायदे के साथ मोधी सरकार सत्ता में आई सरकार ने LPG सबसीडी को लेकर बड़ा बतलाव किया ये सबसीडी सीधे कस्टमर्स की अकाउंट में भीच जाने लगी एक साल में 12 सिलेंडर पर सबसीडी देने की शुरुआत की गई सिलेंडर मार्केट कीमत पर मिलता रहा लेकिन इसकी सबसीडी उपुभोक्ताओं खाते में आ जाती थी एक रिपोर्ट के मताबिक अपरेल 2020 तक उपुभोक्ताओं को रसोई गैस पर 147 रुपे की सबसीडी बिलती थी मगर अब इस सबसीडी को भी बंद कर दिया गया है आपकी क्या राय है इस खबर पर हमें कमेंट करकर अपनी राय जरूर बताईएगा